तो गाइज़ अगर आप ट्वेल्थ पास हैं और अगर आप ट्वेल्थ के बाद गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। तो गाइज़ एसएससी की तरफ से टेन प्लस टू की वैकेंसीज़ निकली हैं, जिसमें lower divisional clerk, junior secretariat assistant, postal assistant, sorting assistant और डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट्स हैं, जिसमें lower divisional clerk, junior secretariat assistant ये दोनों पोस्ट जो हैं ये लेवल टू की पोस्ट हैं। इनकी जो स्टार्टिंग सैलरी रहेगी वो रहेगी नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड और इसकी जो एंडिंग सैलरी रहेगी वो रहेगी सिक्सटी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड। उसके बाद अगर हम बात करें पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट की, ये जो दोनों पोस्टें हैं ये हैं लेवल फोर की पोस्ट। इनकी जो स्टार्टिंग सैलरी रहेगी वो रहेगी twenty five thousand five hundred से लेकर और एंडिंग सैलरी जो है वो एट्टी वन थाउजेंड वन हंड्रेड रहेगी। और इसमें जो पोस्ट डाटा एंट्री ऑपरेटर की है, इसकी जो स्टार्टिंग सैलरी रहेगी लेवल फोर वाली की वो रहेगी twenty five thousand five hundred और जो इसकी एंडिंग सैलरी रहेगी वो रहेगी एट्टी वन थाउजेंड वन हंड्रेड। और डेटा एंट्री ऑपरेटर के अंदर आपको लेवल फाइव की पोस्ट भी मिलेगी, जिसमें जो है जिसकी जो स्टार्टिंग सैलरी है वो ट्वेंटी नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड से लेकर और एंडिंग सैलरी जो है वो नाइन्टी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड रहेगी। अगर हम एज लिमिट की बात करें तो आपकी एज जो है वो अठारह साल से लेकर सताईस साल के बीच होनी चाहिए। ये जो मैं आपको एज बता रहा हूँ, एज लिमिट बता रहा हूँ, ये ओपन मेरिट वालों के लिए है। उसके बाद अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपकी क्वालिफिकेशन जो है इसके लिए वो ट्वेल्थ होनी चाहिए। इसमें जो डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट है उसके लिए जो ट्वेल्थ पास अप्लाई करेगा उसके पास साइंस स्ट्रीम होनी चाहिए विद मैथ्स। बाकी जो पोस्टें हैं जैसे लोअर डिविजनल क्लर्क की है, पोस्टल असिस्टेंट की है, इनके लिए कोई भी ट्वेल्थ वाला अप्लाई कर सकता है, चाहे फिर उसने ट्वेल्थ जो है आर्ट्स से पास की हो, कॉमर्स से पास की हो, कोई किसी से किसी भी स्ट्रीम से पास की हो तो वो इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए सिर्फ एक साइंस स्ट्रीम वाला विद मैथ्स ही अप्लाई कर सकता है। अब हम बात करते हैं कि इसका फॉर्म आप कब भर सकते हो। तो आपने इसके लिए जो फॉर्म भरना है वो ऑनलाइन भरना है। एक फरवरी से इसके ऑलरेडी फॉर्म निकल चुके हैं और सात मार्च दो हज़ार बाईस तक डेट है। तो आप जो है इसका फॉर्म जो है ऑनलाइन भर सकते हैं। S S C dot N I C dot in site से आप इसका फॉर्म जो है आराम से भर सकते हैं। अब अगर एग्ज़ाम डेट की बात करें कि इसका एग्ज़ाम कब होगा, तो इसका जो एग्ज़ाम है वो सी बी टी मोड में होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मतलब कि ऑनलाइन होगा और मई के महीने में होगा। अब मई किस डेट को होगा ये अभी तक एसएससी ने डिसाइड नहीं किया है, लेकिन सिर्फ इतना बताया हुआ है कि मई के महीने में हम इसका जो एग्ज़ाम है वो लेंगे। अब अगर सिलेबस की बात करें तो इस एग्ज़ाम के लिए आपको इंग्लिश पढ़नी है, मतलब कि इंग्लिश ग्रामर पढ़ना है। ग्रामर से आपको पच्चीस क्वेश्चंस आएंगे, टोटल पचास मार्क्स के होंगे। उसके बाद रीजनिंग से आपको पच्चीस क्वेश्चंस आएंगे जो कि पचास मार्क्स के होंगे। उसके बाद मैथ्स से आपको पच्चीस क्वेश्चंस आएंगे, वो भी पचास मार्क्स के होंगे। उसके बाद जनरल अवेयरनेस से आपको पच्चीस क्वेश्चंस आएंगे जो कि पचास मार्क्स के होंगे।
और टाइम जो है आपको 60 मिनट्स का दिया जाएगा और टोटल आपको यहाँ से क्वेश्चंस जो है वो 100 आएंगे और इनके जो मार्क्स बनते हैं वो 200 मार्क्स बनते हैं। और अगर हम एग्ज़ाम फ़ीस की बात करें तो आपने 100 रुपी जो है वो यहाँ पे फ़ीस जमा करनी है और जो वुमेन फीमेल्स है उनके लिए कोई भी फ़ीस नहीं है। अब जो टीयर वन क्लियर करेगा उसके बाद उसको टीयर टू देना होगा। टीयर टू जो आपका एग्ज़ाम होगा वो पेन पेपर मतलब कि ऑफलाइन मोड में होगा, जिसमें आपको एसे और लेटर लिखना होगा। उसके बाद जो टीयर टू भी क्लियर करेगा उसके बाद उसको टीयर थ्री लिया जाएगा। टीयर थ्री में आपको स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट जिसको कहते हैं वो लिया जाएगा। जो फिर टाइपिंग टेस्ट भी क्लियर करेगा उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस होंगी, उसके बाद आपकी जॉब जो है वो लग जाएगी। तो अगर आप इसका सिलेबस देखना चाहते हैं तो ये सिलेबस है इसका, आप फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं इन सभी Jobs के लिए तो आप इस फॉर्म को ज़रूर भरिए। इस फॉर्म का जो नाम है वो है combined higher secondary level exam, मतलब कि C H S L E. तो आप ये फॉर्म जो है ज़रूर अप्लाई कीजिए।